Hello friends, welcome to Course for Force Defence Academy. So दोस्तों, आज के हम इस वीडियो में देखेंगे NAXALISM के बारे में। NAXALISM किस प्रकार आ, हमारे देश के सिक्योरिटी थ्रेट में सिक्योरिटी थ्रेट बना हुआ है और इसके बारे में और सभी कुछ जानेंगे, इसके ओरिजिनेशन कैसे हुई, कैसे ये वर्क करता है अपना, और सरकार इसको ख़त्म करने के लिए, NAXALISM को ख़त्म करने के लिए क्या-क्या इनिशिएटिव लिए हैं, क्या-क्या चीज़ किए हैं। तो बेसिकली ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है NDA के लिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है, और CDS के लिए। ये वीडियो और भी इंपॉर्टेंट रहने वाला है CAPF Central Arm Police Force के एग्जाम एग्जामिनेशन के लिए। और दोस्तों एक खास खबर, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है SSB interview के लिए। आपको बता दें कि एसएसबी में एक लेक्चरेट होता है, लेक्चरेट में बहुत सारे ऐसे टॉपिक्स आते हैं जो इंटरनल सिक्योरिटी से रिलेटेड होते हैं, उनमें एक NAXALISM बहुत ही मेजर टॉपिक है और इससे बार बार क्वेश्चन। तो दोस्तों लेक्चरेट में आपको ये काफ़ी हेल्प करेगा ये वीडियो। तो अगर आपने इंटरनल सिक्योरिटी के बारे में वीडियोस नहीं देखी है तो मैं इससे पहले इंटरनल सिक्योरिटी और एक्सटर्नल सिक्योरिटी के बारे में वीडियो बनाया है कि कौन-कौन से टॉपिक्स आपके SSB interview के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। तो आप पहले जाइए उस वीडियो को देखिए, इसी चैनल पे मिल जाएंगे, और उसके बाद इस NAXALISM को कंप्लीट कीजिएगा। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से बता दें कि हमारे Course4Force द्वारा एक Whatsapp कोर्स चलाया जा रहा है। इस कोर्स में आपको NDA से रिलेटेड NDA 20 तैयारी कराई जा रही है और इससे NDA से रिलेटेड रिटर्न और इंटरव्यू सारे क्वेश्चन कराए जाएंगे। जो भी डाउट आपके होंगे सारे डाउट्स को क्लियर किया जाएगा। प्लस जितने भी क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम आते हैं, जितने भी क्वेश्चन, उन सारे क्वेश्चन का आंसर दिया जाएगा। उस वो मैथ्स के क्वेश्चन हो सकते हैं, जनरल एबिलिटी टेस्ट पेपर के क्वेश्चन हो सकते हैं, या कोई और इंटरव्यू से रिलेटेड क्वेश्चन हो सकते हैं। उन सारे चीज़ों की जवाब दी जाएगी, उन सारे चीज़ों को सॉल्व किया जाएगा। दोस्तों इस, ये बेसिकली एक पेड कोर्स है और पेड कोर्स होते होने के नाते इसमें forty, forty nine rupees initial charge है। अगर आप, अगर आप पहले टेन स्टूडेंट में आते हो तो आपको ओनली फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करना है। After that you have to pay ninety nine rupees. Okay, so chances ज़्यादा रखिए कि अभी फोर्टी नाइन रुपीज़ के अंडर आप आ जाएं तो बहुत ही कम रुपए में अगर अपने एक कह सकते हैं कि NDA एग्जामिनेशन को एक बूस्ट दे सकते हैं और जो आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। तो इसमें आपको पीडीएफ भी दिया जाएगा और जो भी आपको क्वेश्चन रिलेटेड प्रॉब्लम हो, एग्जाम रिलेटेड प्रॉब्लम, सारे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा। तो बढ़ते हैं आज के वीडियो में, जिसमें बात करेंगे हम लोग NAXALISM के बारे में। दोस्तों NAXALISM को जानने से पहले उसके ओरिजिनेशन पर थोड़ा सा ध्यान देते हैं। देखिए NAXALISM की शुरुआत होती है कम्युनिस्ट और माओ जेडोंग दोनों के आइडियोलॉजी को मर्ज करके। और ये कम्युनिस्ट है क्या? तो कम्युनिस्ट है, कहता है कि system of social organisation in which all property is owned by the community and each person contribute and receive according to their ability and need. इसका मतलब होता है कि कम्युनिस्ट कहता है, कम्युनिस्ट की आइडियोलॉजी बताता है कि सभी लोगों को बराबर का हकदार हो, सभी की, सभी को अपने जरूरत के हिसाब से सभी चीज का प्राप्ति हो और पूरा कंट्रोल जो रहे एक सोशल ऑर्गेनाइजेशन, एक ऑर्गेनाइजेशन के कंट्रोल में रहे, जो आदमी जितना कंट्रीब्यूट करता है वो उतना ही रिसीव करेगा। तो ये कम्युनिस्ट का है कि सभी को बराबर का हक मिलना चाहिए, सभी लोग को, ना कोई गरीब रहे ना कोई धनी रहे, सब सर्व एक समान रहना चाहिए। ये कम्युनल सोच है, कम्युनिस्ट का सोच है। और माओ जेडोंग की आइडियोलॉजी को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए माओ जेडोंग की आइडियोलॉजी है कि all the political power comes from the barrel of gun. Mao Zedong जो चाइना का था, उसने कहा था कि अगर आप पॉलिटिकल पावर चाहते हैं तो इसके लिए आपको बंदूक उठानी पड़ेगी, क्योंकि बंदूक उठा के आप कुछ भी कर सकते हैं। ये हमारी आइडियोलॉजी नहीं है, माओ जेडोंग की आइडियोलॉजी है। और कम्युनिस्ट की आइडियोलॉजी और माओ जेडोंग की आइडियोलॉजी को मर्ज करके नक्सली, नक्सलाइट का जन्म भारत में होता है। कैसे होता है, अगले स्लाइड में। अब देखते हैं history of NAXALISM in India, कैसे NAXALISM का ओरिजिन, ओरिजिनेशन होता है इंडिया में। तो कह रहा है कि the term Naxalite comes from Naxalbari, a small village in West Bengal. तो पश्चिम बंगाल के एक छोटे से गांव नक्सलबारी से एक, अ, इनिशिएट शुरू होता है जिसका नाम है नक्सलाइट, जो हम अभी बहुत, अ, सिक्योरिटी थ्रेट के रूप में जानते हैं। इंडिया में बहुत बड़ा चैलेंज है सिक्योरिटी थ्रेट में नक्सलाइट। तो नक्सलाइट शुरू कहां से होता है? नक्सलबारी से। और नक्सलबारी क्या एक छोटा सा विलेज है, गांव है, कहां पे? वेस्ट बंगाल में, where a section communist party of India CPM कहते हैं, led by Charu Majumdar, Kanu Sanyal and Jangal Santhal. तीन आदमी जो थे कम्युनिस्ट पार्टी से बिलोंग करते थे, उन्होंने एक, एक सेक्शन बनाया, एक नया यूनिट कह सकते हो, एक यूनिट बनाया नया सा, जिसके, जिसको, अ, लीड कर रहे थे चारू मजुमदार, कानू सान्याल और जंगल संथाल। इनमें बेसिकली इन तीन लोगों का नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस तीनों, इन तीनों लोगों ने NAXALISM को भारत में जन्म देने का काम किया है। इन्हीं के द्वारा NAXALISM को भारत में फैलाया गया है इनिशियली। सबसे पहले कह रहा है कि initiated violent uprising in 1967, 1976 की बात है, 18 मई को, अ, वायलेंस किया जाता है इसके द्वारा, ये नक्सलाई, नक्सलाइट एक, अ, यूनिट के द्वारा। और कहता है कि 1967 the Siliguri Kisan Sabha of which Jangal was the president declare their readiness to adopt arm struggle to redistribute land to the landless. यानी कि 1976 की ही बात है, 18 मई को ये वायलेंस शुरू हुआ। उस वायलेंस में एक किसान सभा में जंगल संथा-, संथाल जो है वो बताता है कि अब हम लैंड को दोबारा रीडिस्ट्रीब्यूट करेंगे, यानी कि गरीबों के बीच में अब जो भी जमींदार हैं उनसे हम जमीन को छीनेंगे और गरीबों में बांटेंगे, यानी कि सभी को इक्वल करेंगे। और कैसे करेंगे? तो आर्म से स्ट्रगल करेंगे, हम सीधा नहीं करेंगे, सीधा नहीं बात मानेंगे कि हम जाएंगे और जमींदारों से कहेंगे कि आपने सही नहीं किया कि बहुत जमीन आपके पास है, थोड़ा-थोड़ा जमीन इन गरीबों को दे दीजिए, ऐसा नहीं होता है। वहां पे किया जाता है आर्म से स्ट्रगल, यानी कि अब यहां पे गोलियां चलेंगी, तीर धनुष चलेंगे और लोगों की हत्याएं होंगी। ये नक्सलाइट का सोच है, ठीक है। तो कहता है कि the following week a share cropper need Naxal near Naxalbari village was attacked by landlords. क्या होता है शेयर क्रॉपर, क्या होता है? देखिए गांव में, छोटे-छोटे गांव में दे-, जब देखते हैं तो जमींदार के खेत, अ, खेत किसी एक छोटे से किसान को दे दिया जाता है, एक मजदूर को, जो उस खेत में पूरा अपना पौधा लगाता है। उसके बाद जब उसकी कटाई हो जाती है तो उसमें शेयर मिलता है जमींदार को और उस मजदूर को। यहाँ पे क्या होता है कि, अ, जो लैंडलॉर्ड्स थे उनके द्वारा कहा जाता है कि इसमें हमको 50% का शेयर चाहिए, आधा का शेयर चाहिए। और ये जो मजदूर होता है वो कहता है कि नहीं, इसमें हम आपको 1/3 ही देंगे, यानी कि 3 भाग अगर पूरे टोटल 3 भाग है उसमें से हम एक भाग ही आपको शेयर करेंगे। तो ये यहाँ से अब उन बीच में डिस्प्यूट हो जाता है, एक, अ, कह सकते हैं कि दोनों के बीच में झगड़ा हो जाता है, ये लैंड डिस्प्यूट हो जाता है ऑन में। तो इसके बाद क्या होता है कि जंगल संथाल इनके द्वारा जो एक टीम, इसके द्वा-, इनके द्वारा एक टीम जो लीड किया जाता है, उस टीम के द्वारा इन, अ, लैंडलॉर्ड्स पे अटैक किया जाता है। अब जब अटैक होती है तो पुलिस को खबर की जाती है। When a police team arrive to arrest the peasant leader, it was ambushed by the group of tribal led by Jangal Santhal and police inspector was killed in hail of arrow. यानी कि जब पुलिस टीम आती है तो उस पे हमला कर दिया जाता है और उस हमले में एक पुलिस इंस्पेक्टर शहीद हो जाता है और पुलिस इंस्पेक्टर के साथ में और ट्राइबल लोग भी कुछ मारे जाते हैं। और उसके बाद ये बहुत ही मेजर रिएक्शन इसका आता है कि किस तरह से कम्युनिस्ट पार्टी जो एक सोच रखती थी कि हम गरीब को गरीब नहीं रहने देंगे और अमीरों की जमीन या बराबर से उसको रिडिस्ट्रीब्यूट करेंगे, सभी लोग को एक जैसा बनाएंगे, बट उसमें एक नया आइडियोलॉजी माओ जेडोंग का सेट हो जाता है कि अब हम ये काम जो करेंगे वो हत्या करके करेंगे, वो हम आर्म्स के दम पर करेंगे, गोलियां चलाएंगे, तीर धनुष चलाएंगे। तो इस तरह की सोच आ जाती है और यहीं से जन्म होता है NAXALISM का। तो ये हिस्ट्री था। और थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। A large number of urban elites were also attracted to the ideology which shepherded through Majumdar writing. अब चारू मजुमदार जो था वो एक लेखक था और चारू मजुमदार अपने लेखक के दम पर आर्टिकल लिखता है और उससे क्या होता है कि उसकी आइडियोलॉजी, अब जितने भी स्टूडेंट होते हैं, स्टूडेंट तो बेसिकली मैगजीन वगैरह पढ़ते हैं, मैगजीन पढ़ने से क्या होता है कि उसकी आइडियोलॉजी लोगों को पता चलती है कि हम इस तरह से गरीबों को धनी बनाने का एक नया फॉर्मूला निकाले हैं और सभी धर्मों को, सभी, सॉरी, सभी धर्मों नहीं, सभी लोगों को एक जैसा बनाएंगे। तो इसके लिए अब बच्चे जो होते हैं, जितने भी स्कूल, अ, स्कूल के बच्चे जो होते हैं, कॉलेजेस के बच्चे होते हैं, उन सारे बच्चे अब जुड़ने लगते हैं किससे, इस नक्सलाइट ग्रुप से। इस नक्-, नक्सलाइट ग्रुप में सभी लोग आके जुड़ने लगते हैं। तो आगे है कि particularly the historic eight group, उसका एक खास एक मैगजीन है हिस्टोरिक एट डॉक्यूमेंट्स, इसके द्वारा ही बहुत ज्यादा इंपैक्ट होता है, NAXALISM का आइडियोलॉजी बहुत ज्यादा फैलता है भारत में, which form the basis of Naxalite ideology. तो इसमें यही दिखाया गया था कि नक्सलाइट का आइडियोलॉजी क्या है, क्योंकि किसी यूनिट को चलाने के लिए आइडियोलॉजी होती है, उस आइडियोलॉजी के आधार पर बताया गया कि किस तरह हम जमींदार से जमीन छीनेंगे और गरीब और मजदूरों में हम बांटेंगे, ट्राइबल सोसाइटी, ट्राइबल लोगों में बांटेंगे। In 1970 the Naxalite gain a strong presence among the radical section of student movement in Kolkata. तो क्या होता है कि 1970 की बात है, अब बहुत सारे स्टूडेंट क्या होते हैं, जुड़ जाते हैं किससे, नक्सलाइट, इस नक्सलाइट यूनिट में, और बच्चे जो है स्कूल छोड़ देते हैं, कॉलेजेस छोड़ देते हैं और नक्सलाइट को ज्वाइन कर लेते हैं। अब जो इसका यूनिट है बहुत बड़ा हो चुका था, पहले एक छोटे से ट्राइबल लोगों की यूनिटी हुआ करती थी इस कम्युनल सोच को आगे बढ़ाने के लिए, इस नक्सलाइट को आगे बढ़ाने के लिए, लेकिन अब, अब क्या होता है कि उसके पास बहुत बड़ा यूनिटी हो जाता है, बहुत बड़ा ऑर्गेनाइजेशन हो जाता है और इसमें बहुत सारे हमारे, अ, भारत के ही बच्चे होते हैं। बेसिकली कोलकाता की बात करें तो कोलकाता के बच्चे जो है नक्सलाइट इस ग्रुप को ज्वाइन कर लेते हैं। अब करते हैं कि Majumdar to entice more, uh, student into his organisation declare that revolutionary warfare was to take place not only in rural as before. अब क्या होता है कि जब ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़ा हो जाता है तो पहले ये क्या करते थे कि रूरल एरिया में ग्रामीण जगहों पे अटैक करते थे, लेकिन अब, अब इनका ऑर्गेनाइजेशन बहुत बड़ा होता है, नक्सलाइट और यूनिटी बहुत बड़ी हो जाती है, तो इसने अब रूरल छोड़ के अब अर्बन सोसाइटी में भी अटैक करना शुरू करता है। अर्बन सोसाइटी में अटैक किसको करता है, तो इंडिविजुअल क्लास, मतलब किसी भी वर्ग के हो, वो लैंडलॉर्ड हो, यानी कि जमींदारों पे अटैक करता है, फिर बिजनेसमैन पे अटैक करता है, फिर यूनिवर्सिटी टीचर पे, पुलिस ऑफिसर पे, पॉलिटिशियन पे। और पॉलिटिशियन वो कौन, राइट और लेफ्ट। बेसिकली यहाँ पे पॉलिटिशियन का जो वर्ड है वो मिसप्रिंट हो गया है, गलती लिखा गया है, ठीक है, तो इसको सही कर लीजिएगा। तो राइट और लेफ्ट यानी कि वो, अ, राइट विंग से संबंधित हो या लेफ्ट विंग से संबंधित हो, उन सारे लोगों पे, मतलब जो भी थोड़े से धनी व्यक्ति होते थे उन सारे लोगों पे अटैक किया जाता है, उनकी जमीनें छीनी जाती है, उनकी संपत्ति को हड़पा जाता है। किसके द्वारा, एक नक्सलाइट ग्रुप के द्वारा। तो कैसे एक कम्युनल सोच, कम्युनल की छोटी सी सोच हो, एक सोच होती है, छोटी नहीं एक आइडियोलॉजी होती है कि हम लोगों को एक समान बनाएँगे, लेकिन उसमें यह नक्सलाइट ग्रुप द्वारा अटैक किया जाता है, लोगों को मारा जाता है। यहाँ पे दे-, पहले ही मैं बता चुका हूं कि पुलिस वाले की हत्या कर दी जाती है जब पुलिस वाले उसको अरेस्ट करने आते हैं। तो इस तरह से शुरू होता है नक्सलाइट इंडिया में। तो ये इसका हिस्ट्री था। आगे देखते हैं अगले स्लाइड में कह रहा है Naxalite took over Jabalpur University and use to machine so facilities to make pipe gun to attack the police. अब जब बहुत ज्यादा अटैक होने लगे तो पुलिस एक्टिव हो जाती है, स्टेट पुलिस जो है कोलकाता की बहुत बहुत ज्यादा एक्टिव हो जाती है, इन लोगों को बार-बार गिरफ्तार करने की, अ, प्लान बनाती है और गिरफ्तार करने आती है। तो क्या होता है, नक्सलाइट का ऑर्गेनाइजेशन जब बड़ा हो गया तो इसने जादवपुर यूनिवर्सिटी को कैप्चर कर लिया।
अब अपना बेस जो है ना इधर उधर ऑर्गेनाइजेशन का, जहां से कह सकते हैं कि कमांडिंग पॉइंट जो होता है उसको बढ़ाने लगा ये सब। और जादवपुर यूनिवर्सिटी में मशीन शॉप, जैसे हर एक यूनिवर्सिटी में अलग-अलग डिपार्टमेंट होता है, तो मशीन शॉप को इसने कैप्चर कर लिया और वहां पे बनाने लगा पाइप गन। प्राइमरली यूज करता था नक्सलाइट एरो और अब, अब यूज करेगा ये सब पाइप गन। यानी कि धीरे-धीरे यहाँ पे टेक्नोलॉजी, यहाँ पे भी टेक्नोलॉजी का विकास हो रहा है और ये पुलिस को अटैक करने के लिए पाइप गन बनाना शुरू कर दिया। अब बताते हैं कि यार headquarter become Presidency College Kolkata, और कह सकते हैं कि कमांडिंग पॉइंट जो थी उसकी नक्सलाइट सब लोगों की, चारू मजुमदार, कानू सान्याल और संथाल का जो, तो नक्सलाइट का जो हेडक्वार्टर था वो प्रेसिडेंटी कॉलेज कोलकाता थी। अब आगे है कि large section of Naxal movement began to question Majumdar leadership. अब देखिए अब क्या होता है कि साधारण से कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की सोच थी कि हम लोगों को एक जैसा बनाएंगे, लेकिन यहाँ पे चारू मजुमदार और इन तीनों दोनों लोगों के द्वारा क्या होता है कि इंडिया में बहुत सारे अटैक शुरू हो जाते हैं, एकाएक जितने भी, अ, लैंडलॉर्ड्स हैं, पुलिस ऑफिसर है, टीचर्स हैं, उन सारे पे अटैक होता है। इससे क्या होता है, बहुत क्वेश्चन आने लगता है मजुमदार पे कि अभी सीपीआई क्या करने लगी है। तो यहाँ पे सीपीआई क्या होता है, स्प्लिट हो जाता है, टूट जाता है। 1971 की बात है, Satyanarayan Singh revolt against Majumdar leadership. Satyanarayan Singh जो सीपीआई के लीडर हैं, उन्होंने क्या किया, मजुमदार के विपक्ष में एक रिवोल्ट शुरू कर देते हैं, कहते हैं कि नहीं इसको अब निकाला जाए सीपीआई से। तो उसने निकल के अब क्या करता है, मजुमदार बाहर निकल के सीपीआई माओइस्ट, सीपीएम बनाता है, सीपीआई माओइस्ट, ठीक है, क्योंकि ये आइडियोलॉजी कहां से आया था, माओ जेडोंग से, ठीक है। अब आगे क्या होता है कि 1972 की बात है, Majumdar were arrested by police on July 16, 16 जुलाई 1972 को मजुमदार अरेस्ट हो जाता है पुलिस के द्वारा। अब इसको पकड़ लिया जाता है क्योंकि ये बहुत आतंक फैला रहा था, एक टेरर एक्टिविटी इसकी इतनी बढ़ गई थी कि अब, अ, कह सकते हैं कि स्टेट में जीना मुश्किल हो चुका था, दिन, दिन हो या रात लोगों पे हत्याएं, लगातार लोगों की हत्याएं की जा रही थी। He died Lal Bazar police lockup on July 28, और 28 जुलाई को उसकी लाल बाजार के पुलिस, अ, चौकी में ही उसकी मौत हो जाती है, उसकी डेथ हो जाती है। अब क्या होता है, जब इसकी डेथ हो जाती है चारू मजुमदार का, तो revolutionary struggle suffer serious debacle, यानी कि अचानक से ही इसका जो, अ, अटैक था वो डिक्रीज कर जाता है, बहुत घट जाता है। पहले जो लगातार अटैक होते थे, प्रतिदिन एक न-, नया केसेस आते थे पुलिस के लिए, अब जो है वो अटैक रुक जाता है। तो ये थी हिस्ट्री। अब अटैक, अब ये हिस्ट्री के बारे में अगर इतना आप जवाब दे दीजिएगा लेक्चरेट में, तो यहाँ से इनिशियल पॉइंट आपको बहुत सारे मिल जाएंगे और आपके सामने जो रहेंगे ऑफिसर उनको पता चल जाएगा कि आपने पढ़ के आए हैं। बेसिकली अगर आप डिटेल नहीं भी जानते हो तो इसीलिए मैं बोला कि ये एसएसबी के लिए ही भी बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब देखते हैं कि प्राइमरली सबसे पहले नक्सल इफेक्ट स्टेट कौन से थे, कहां से नक्सल, अ, यूज टू हुए क-, अपने नक्सल इफेक्ट फैलाने में, अट-, अटैक करने में, तो उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, बिहार और आंध्र प्रदेश, ये चार राज्य थे। क्योंकि उस समय उत्तर, जम्मू एंड कश्मीर क्या था, राज्य था। अब नाउ जिस समय अभी हम वीडियो बना रहे हैं आज के तारीख में 21/4/2020 को, ये क्या हो चुका है, जम्मू एंड कश्मीर हमारा यूनियन टेरिटोरी हो चुका है, ठीक है, लद्दाख और जम्मू कश्मीर अलग हो चुका है। यहाँ पे जोड़ लेना बहुत जरूरी है वेस्ट बंगाल, तो वेस्ट बंगाल में भी क्योंकि सबसे ज्यादा तो यहीं पे अटैक होता है। करंट नक्सल इफेक्टेड स्टेट देखते हैं कि अभी वर्तमान में जब हम इस वीडियो को बना रहे हैं तो नक्सल इफेक्टेड स्टेट्स कौन-कौन से हैं इंडिया के, क्योंकि ये भी आपको इंपॉर्टेंट है याद रखना। और जब भी आप किसी एग्जाम्स को प्रिपेयर करते हैं तो उससे एक महीने पहले इन सारे, अ, चीज़ों को नोट डाउन कर लीजिए कि क्या अभी चेंजेस हुए हैं, क्या नया इनिशिएटिव लिया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। तो अभी जो है नाउ बात करते हैं तो ओडिशा है, झारखंड, बिहार, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, बंगाल, वेस्ट बंगाल, तेलंगाना और उत्तर प्रदेश, इन सारे जगहों पे नक्सल जो है अभी, अ, मेजर ट्रबल दे रहा है हमारे इंटरनल सिक्योरिटी को। बढ़ते अगले स्लाइड में, अब मेजर अटैक बाय नक्सलाइट्स। अब देखते हैं कि ये जो नक्सलाइट्स जो है इसके द्वारा भारत में अटैक कैसे किया गया, हमारे देश में कैसे इंटरनल सिक्योरिटी, ये मामला कैसे इंटरनल सिक्योरिटी के बना, क्योंकि जब छोटे इशूज होते हैं तो इतना उस पर ध्यान नहीं दिया जाता है क्योंकि वो स्टेट पुलिस ही उसको कवर कर लेती है। बट जब बहुत बड़े बड़े अटैक होने लगे तो इसको नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट के बाद रूप में देखा जाने लगा और इस पे सरकार को बहुत ज्यादा काम करना पड़ा। अब देखिए 6 अप्रैल 2010 को Naxalite launches the most deadly assault in history of Naxalite movement, यानी कि इस नक्सलाइट जो है इस अपने जिंदगी की, इसके ओरिजिनेशन से लेके अभी तक की सबसे घातक कह सकते हैं कि इसने, आ, आतंक फैलाया। कब? 6 अप्रैल 2010 को, जब 76 सिक्योरिटी पर्सनल मार्टर्ड, यानी कि 76 जवान शहीद हो गए थे सीआरपीएफ के। याद रखिएगा CRPF central reserve police force के 76 जवान शहीद हो गए थे। The attack was launched by the thousands Naxalite as well planned attack in remote jungle of Chhattisgarh Dantewada district. तो कहां हुआ था? दंतेवाड़ा डिस्ट्रिक्ट जो अभी छत्तीसगढ़ में है, और वहीं पे 1000 से अधिक नक्सलाइट ने वेल प्लान, इसको गोरिल्ला अटैक कहते हैं। तो गोरिल्ला अटैक के द्वारा सीआरपीएफ के कॉन्वॉय पे हमला किया गया था और उसमें हमारे देश के 76 जवान शहीद हो गए थे। तो ये 6 अप्रैल 2010 की बात थी। उसके आगे बढ़ते हैं, 17 मई को 2010 में ही नक्सल जो है blew up a bus on Dantewada Sukma road, and in the in this attack 15 policeman and 20 civilian get died कह सकते हो। तो 15 पुलिसमैन इसमें, अ, मारे जाते हैं और सत्रह, 17 मई की बात है, नक्सल ने लगातार किस तरह से देखिए अप्रैल में फिर मई में लगातार इसने अटैक करना शुरू किया और फिर 29 जून ट्वेंटी, अ, 29 जून को security, अ, 26 security personnel martyred in Narayanpur district of Chhattisgarh. तो छत्तीसगढ़ में इस तीनों अटैक ने भारत को झकझोर दिया बहुत ज्यादा हद तक। और इसके बाद क्या होती है कि, अ, सीआरपीएफ के स्पेशल बटालियन सबको इन सारे जगहों पे, अ, अटैक करने के लिए उतारा जाता है। उस समय एक ट्वेंटी ये 2010 की बात है, थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं तो आपको बताएंगे।
29 में है नक्सल अटैक इन गढ़चिरौली में भी अटैक होता है। Naxal triggered land mines in 2010, 2010 की ही बात है। नक्सल ने लैंड माइंस यूज करते हैं, नक, नक, यूज करता है in border area between Chhattisgarh and Maharashtra. Eighth of October की बात है। Naxalite triggered land mines in the attack, 3 ITBP personnel martyred and military jeep destroyed. तो इसमें हमारे 3 देश के Indo Tibetan border police ITBP, ITBP के जवान शहीद हो जाते हैं और क्या होता है, एक मिलिट्री जीप जो होता है वो भी बर्बाद हो जाता है इस लैंड माइंस के कारण, क्योंकि लैंड माइंस के कारण पूरे, अ, बहुत ज्यादा क्षति होती है। सो दोस्तों आगे बढ़ते हैं फिर अगले स्लाइड में। अब रेड कॉरिडोर रीजन क्या है, देखिए गवर्नमेंट अब देखते हैं कि अब जो है ना ये नक्सल जो है बहुत ज्यादा इफेक्ट किस रीजन में फैला रहा है, इसलिए सरकार ने एक नया कह सकते हैं रीजन को सिलेक्ट किया जिसका नाम हुआ रेड कॉरिडोर रीजन। तो रेड कॉरिडोर रीजन है क्या, बेसिकली ये भी उसमें असेंबल करना बहुत जरूरी है अगर आप लेक्चरेट या किसी भी तरह के आंसर राइटिंग करते हो या लिखते हो तो। तो red corridor region is demanded by the union government to notify the district which are affected left wing extremism. तो लेफ्ट विंग यानी कह सकते हो कि नक्सलाइट द्वारा जो मोस्टली इफेक्टेड जो स्टेट थे उसको रेड कॉरिडोर, कॉरिडोर रीजन में रखा गया। और इसमें कौन है, तो 106 डिस्ट्रिक्ट थे, 106 डिस्ट्रिक्ट ऑफ 10 स्टेट, 10 राज्य के 106 डिस्ट्रिक्ट को इसमें लगा, इसमें रखा गया है, जिसमें नाम है बिहार का, झारखंड, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, उड़ीसा, तेलंगाना, वेस्ट बंगाल, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ का। तो बेसिकली ये 10 स्टेट जो है मेजर इफेक्टेड है नक्सलाइट से, इसलिए इनको रेड कॉरिडोर रीजन में रखा गया है। बढ़ते अगले स्लाइड में। अगले स्लाइड में आप करंट अफेयर्स की बात करते हैं कि करंट अफेयर्स में क्या-क्या हुआ है, अभी नक्सलाइट के द्वारा क्या अटैक किए गए हैं और सरकार किस तरह का इनिशिएट ले रही है। उससे पहले आपको बता दें, देखिए इतना जब हम बोले कि नक्सलाइट लगातार अटैक करता है तो हमारे और आपके मन में एक सवाल जरूर उठता होगा कि आर्मी को क्यों नहीं डिपोर्ट किया जाता है, वहां पे आर्मी जाती है और वहां पे हो सकता है उससे अच्छा रहता कि ऊपर से ही बम गिरा दिए जाते और नक्सलाइट को मार दिए जाते। देखिए नक्सलाइट होते कौन है, थोड़ा सा जानकारी और दूंगा। नक्सलाइट गरीब जो कहते हैं कि ट्राइबल लोग जो होते हैं जिनके पास एजुकेशन की बहुत कमी होती है, इनको ये लेफ्ट विंग जो, लेफ्ट विंग के जो लीडर्स होते हैं उनको कह सकते हैं कि पैसे के लिए हायर करते हैं। अभी जो, जितने भी नक्सलाइट है उसने आर्मी बना ली है अपना, और इनके पास अच्छी अच्छी असॉल्ट राइफल्स ए के फोर्टी सेवन भी बहुत सारे मिल जाते हैं। जब असॉल्ट होता है उसमें देख सकते हैं कि ए के फोर्टी सेवन है, आई ई डी ब्लास्ट करते हैं, improvise explosive device, land mines इनके पास है, इनके पास प्लास्टिक एक्सक्लूसिव जो होता है वो, तो इन सारे चीजों से ब्लास्ट करते हैं। यानी कि इनके पास फॉरेन, कह सकते हैं कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट आती है, क्योंकि भारत के सिक्योरिटी थ्रेट के बारे में कोई भी दूसरा देश चाहता है कि कोई अपने, अपने इंटरनल मैटर में ही फंसा रह जाए, इससे क्या होता है कि उसकी ग्रोथ रुक जाती है, बहुत सारा कारण है। लेकिन हम बात करेंगे यहाँ पे इस कॉन्टेक्स्ट में कि क्यों नहीं सरकार के द्वारा ऊपर से बम्बार्डिंग कर दी जाती है इन सारे इलाकों पे जो भी रेड कॉरिडोर रीजन है, क्योंकि बेसिकली ये जो होता है रिमोट एरिया से, यानी कि ऐसे जंगल से ही ऑपरेट किया जाता है NAXALISM को जहां पे, अम, साधारण स्तर पे हम पहुंच नहीं सकते हैं।
तो इसमें जो होते हैं भारत के ही लोग हैं, कहीं बाहर से आए टेरर नहीं है, कोई दूसरे माइग्रेंट नहीं है दूसरे जगह के, उसी क्षेत्र के, उसी क्षेत्र के लोग होते हैं। और वे कौन होते हैं तो ट्राइबल सोसाइटी के, कह सकते हैं आदिवासी लोग होते हैं। और इनका, इनको जो लेफ्ट विंग जो है उनके लीडर द्वारा इनको माइंड वॉश, ब्रेन वॉश कह सकते हो, ब्रेन वॉश करके और अपने इस नक्सलाइट टीम में शामिल कर लिया जाता है, उनको उसमें पैसा मिलता है। और देखिए अब किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को चलाना है तो उसमें फंडिंग की जरूरत है, तो हमने बताया कि फंडिंग कहाँ से होता है। तो फंडिंग जो होता है बहुत सारे टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन जो है इसमें फंड करती है, प्लस में चाइना, चाइना भी इसमें नक्सलिट, नक्सलाइज को फंड, नक्सलाइट को फंड करती है। दोस्तों बता दें कि ये इनका और एक और महत्वपूर्ण नक्सलाइट सबका एक उपाय है फंडिंग करने के लिए, अपना ऑर्गेनाइजेशन को आगे बढ़ाने के लिए। लोकल लोगों से क्या करते हैं, टैक्स वसूल करते हैं। जिस तरह हम गवर्नमेंट को टैक्स देते हैं उसी तरह इस ये नक्सलाइट जो है वो लोकल लोगों से टैक्स वसूल करता है, जबरन वसूली करता है। अगर आप नहीं दीजिएगा तो उस उसकी हत्या कर दी जाती है। इसके कारण लोग डर के कारण उसको टैक्स दे देते हैं। और इसमें हमारे देश के ही लोग हैं, इस कारण डायरेक्ट गवर्नमेंट जो है उस पर कुछ मेजर एक्शन नहीं ले पाती है। लेकिन इसके लिए क्या किया गया है कि हमारे देश के CRPF, central reserve police force को लगाया गया है। और सेंट्रल रिजर्व पुलिस में एक स्पेशल कह सकते हो कमांडो बटालियन है जिसका नाम है कोबरा। कोबरा बटालियन को भी लगाया गया है और लगातार असॉल्ट होता है। अभी कुछ दिनों पहले की बात है, यानी कि आ, कह सकते हैं 21 मार्च की करंट अफेयर्स की बात करें तो 21 मार्च, यानी कि जब लॉकडाउन लगा हुआ था, मेन स्ट्रीम मीडिया ने इसको कवर नहीं किया है, उस समय 17 सिक्योरिटी पर्सनल या पर्सनल यानी कि 17 लोगों की डेथ मार्टर्ड हो गए हैं, शहीद हो गए हैं, डेथ नहीं कह सकते हैं, 17 जवान हमारे सीआरपीएफ के शहीद हो गए हैं। लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया में नहीं आया क्योंकि लॉकडाउन की खबरें लगातार चल रही थी। तो जब आप एग्जाम्स की तैयारी करो, अगर आप कहीं भी लेक्चरेट दे रहे हो तो इतना याद रखना कि भाई जो भी करंट अफेयर्स की चीजें हैं उसको बताने से यह रहा कि सामने वाले ऑफिसर को यह पता चलता है कि आपने बेसिक से लेके एडवांस तक, यानी कि प्राइमरी स्टेज से लेके कहां से ओरिजिनेशन हुआ, कैसे ये वर्क करता है, सरकार के द्वारा क्या इनिशिएटिव हुए, किस तरह से इसको टैकल किया जाता है, क्यों नहीं इस पे बम्बार्डिंग किया जाता है। हो सकता है कभी डिबेट में ऐसे क्वेश्चन आपको मिल जाए। तो ये हमारे देश के ही लोग हैं तो अचानक अब इन पे बम्बार्डिंग नहीं कर सकते हैं, कुछ एजुकेशन की कमी होने के कारण ये नक्सलाइट से जुड़ जाते हैं। तो सरकार इस तरह बहुत सारे इनिशिएटिव चला रही है। समाधान 2017 में एक और इनिशिएटिव चलाया गया था, बता देते हैं आपको, 2017 में समाधान, D H A N Samadhan. Okay, थोड़ा सा इधर हमारा जो फोन है इसी तरह वर्क करता है तो इसी के लिए हम हाफ साइड में लिखते हैं। तो समाधान दो हज़ार ट्वेंटी सेवनटीन में चलाया गया था, जिसमें क्या हुआ था कि जितने भी, अ, नक्सल एरियाज हैं उन सारे जगहों पे स्कूल और कॉलेजेस, स्कूल बेसिकली स्कूल बनाए गए थे, लेकिन इस टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन, इस नक्सल ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा उस, उसको अपना कमांडिंग पॉइंट बना लिया गया। तो इसके कारण सरकार को बहुत ज्यादा क्षति भी हुई और फिर बीआरओ जैसे बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है तो उसमें रोड बनाता है तो ये वहीं पे अटैक करते हैं ज्यादा। सो दोस्तों हमने आपको बताया ये NAXALISM कैसे इंडिया में वर्क करता है और इसके बेसिक पॉइंट से लेकर हम करंट अफेयर्स तक आ चुके हैं। और दोस्तों ये वीडियो का अंत है। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, अच्छी ना लगे तो प्लीज डिसलाइक कीजिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा। और हमारे व्हाट्सएप कोर्स से जुड़ना ना भूलें, क्योंकि यहाँ पे आपको सभी इंपॉर्टेंट चीजें मिल जाएंगी NDA 2021 से रिलेटेड। जल्दी से हमारे व्हाट्सएप कोर्स से जुड़ जाइए। दोस्तों एक चीज हम भूल गए हैं आपको बताना, व्हाट्सएप कोर्स से जुड़ने के लिए हमारा नंबर है 7903578562, ओके 8562। तो इस नंबर को याद रखिए, इस नंबर पे व्हाट्सएप करके आप बता सकते हैं sir I am ready to join this class. उसके बाद आपको बताया जाएगा कैसे पेमेंट करनी है और सारी चीजों के बारे में। तो आशा करते हैं आप, आपको इस वीडियो से कुछ जानने और सीखने को मिला होगा। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे हमारी न्यू नोटिफिकेशन वीडियो आप तक हमेशा पहले पहुंचती रहे। लॉकडाउन है, अपने घर में रहें, लोगों को भी समझाएं कि इस लॉकडाउन का पालन करते रहें, कोरोना वायरस से बचें। और दोस्तों फिर हम एक नए वीडियो में आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए।